हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? तो शुरू करते हैं आज का एपिसोड। एपिसोड उनहत्तर के के का डर। अब तक इस कहानी में हमने अब तक देखा कि शकील उसकी बात पर बस मुस्कुरा दिया। वो उसकी तरफ देखकर कहता है, राजन डील की बात करे। उद्धरण चिन्ह डॉट, जिस पर राजन अपना सर हाँ में हिलाता है और अपने आदमियों को इशारा करता है। उसके आदमी उसका इशारा समझकर अपने साथ लाए हुए दो सूट के सामने की टेबल और रख देते हैं और राजन के पीछे जाके खड़े हो जाते हैं। शकील एक बार उस सूटकेस को देखता है और फिर राजन को उसके बाद वो अपने आदमियों को हाथ के इशारे से सूटकेस खोलने को कहता है। उसके आदमी आगे आके उस सूटकेस को खोल देते हैं। उस सूटकेस को ओपन करने के बाद उस सूटकेस में जो भी चीज़ थी उसको देखकर शकील के चेहरे पर मुस्कान आ गई, जिसकी देखकर राजन जो थोड़ा डरा हुआ था वो भी राहत की सांस लेके अपने चेहरे पर मुस्कान लता है। शकील अपने साथ बैठे हुए उसके खास और भरोसेमंद आदमी यानी कि जॉन्स को चेक करने को कहता है। जॉन्स अपने बॉस की बात समझकर आगे बढ़कर उन दो सूटकेस में मौजूद न्यू लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से बनी गन और राइफल को अपने हाथ में लेके चेक करता है। जब उसको सब ठीक लगता है तो वो अपने बॉस की तरफ देखकर थम्स अप का साइन करता है, जिसके चलते शकील के चेहरे की स्माइल पहले से बड़ी हो जाती है। पर यह सब कुछ पल के लिए ही था। उन लोगों की तरफ खतरा तेजी से बढ़ रहा था, जिसके बाद उनकी डील की धज्जियां उड़ने वाली थी। अब आगे शकील राजन की तरफ देखकर कहता है, बेहद खूब राजन, हमको ये गन और राइफल पसंद आ गई। तुम इस काम में लगता है बड़े माहिर हो गए हो। उद्धरण चिन्ह डॉट। राजन के चेहरे की मुस्कुराहट और बड़ी हो गई। वो कहता है, ऐसा कुछ भी नहीं शकील भाई, ये सब आपकी मेहरबानी से है, बस। उद्धरण चिन्ह डॉट। शकील अपने आदमियों को इशारा करता है। अपने बॉस का इशारा समझकर वेटर का यूनिफॉर्म में आए हुए उसके आदमी अपने साथ लाए हुई दो सूटकेस सामने टेबल पर रख देते हैं और साइड में जाके खड़े होते हैं। शकील राजन को इशारा करके सूटकेस को खोलने के लिए कहता है। रहन उसका इशारा समझकर उन सूटकेस को खोलकर देखता है। उसमें मौजूद अमेरिकन करेंसी देखकर राजन खुश हो जाता है। इतने सारे पैसे को देखकर उसकी आंखों में चमक आ जाती है। वो उन दो सूटकेस को बंद करके अपने अफमियों को सौंप देता है। शकील और राजन थोड़ी देर ऐसी ही किसी बात पर चर्चा करते, उसके बाद वो दोनों ही अपनी डील कंप्लीट क्रेज वहां से जाने के लिए अपनी जगह से उठते हैं। वही दूसरी रूम में यानी कि रूम नंबर 304 में बैठा शिव ये सब अपने लैपटॉप में देख और सुन रहा था। वो ये पर केके को पकड़ने के लिए आया था। उसे खबर मिली थी कि यह पर केके आने वाला है, पर वो जब के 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 जगह दूसरे ही आदमियों को देखता है तो उसे लगता है उसको गुमराह किया गया है। पर जब वो उन दो आदमियों को चेहरा ध्यान से देखता है तो वो शकील को पहचान जाता है और उसको देखकर उसके चेहरे पे अब तक जो भी भाव थे वो बदलकर खतरनाक भाव आ जाते हैं। साथ में उसके चेहरे पर डेविल स्माइल दिखने लगती है। वो कहता है, वाह, मन गए तुमको के के, तुम तो बड़े खिलाड़ी निकले। खुद की पहचान छुपाने के लिए कितने चेहरे पहन कर गुम रहे हो, और तो और तुम इतने अच्छे एक्टर हो कि कोई तुमको पहचान भी नहीं पाता। तुम जिस भी इंसान का चेहरा लेते उसके कैरेक्टर में इतना फीट होते कि कौन नकली और कौन असली इसमें अंतर करना ही मुश्किल हो जाए।
पर इस बार तुम्हारा पाला मुँह से पड़ा है और तुम्हारी गलती भी बड़ी है। तुम तो शकील यानी कि खुद के बॉस का ही चेहरा लेकर यह पर डील करने आ गए हो, जो को दो साल पहले ही मारा गया है, जिसके बारे में किसी को भी नहीं पता। तुमने ये बात काफ़ी अच्छी तरह से छुपा ली, बट मुझसे नहीं छुपा सकते। आखिर जिसने उसको मौत के घाट उतारा है, उसके सामने तुम ऐसे उसका चेहरा लेके आओगे तो क्या होगा? के के अपना चेहरा बदलकर खुद वो डील करने के लिए आया था। ये उसके लिए बेहद ज़रूरी डील थी, इसलिए वो खुद की जान जोखिम में डाल कर आया था। वैसे भी उसको खुद पर बेहद ओवर कॉन्फिडेंस था, शकील के गेटअप पर उसको कोई भी पहचान नहीं पाएगा। यही ओवर कॉन्फिडेंस आज उसकी वॉट लगाने वाला था। कोष्टक डॉट शिव अपने कान में पहने ब्लूटूथ ऑन करके अपने साथ आई हुई टीम को अलर्ट करके थर्ड फ्लोर पर रूम नंबर 306 के पास बुलाता है। वो अपना लैपटॉप बंद करके उसे अपने बैग में डालकर उसको उस कमरे के खिड़की से नीचे फेंकता है और अपने चेहरे पे मास्क और बुलेट प्रूफ जैकेट पहनकर अपने आंखों पर नाइट विजन का गॉगल लगाकर उस रूम से बाहर निकलता है। इस वक्त उसके हाथों नई दो फुली लोडेड गन थी, अन पर साइलेंसर लगा हुआ था। वो रूम नंबर 304 से बाहर निकलकर रूम नंबर 306 की तरफ बढ़ता है। बाहर खड़े बॉडीगार्ड को वो बड़े ही आसानी से गोली मारता है, जिससे उन लोगों की वहीं पर डेथ हो जाती है। उसके गन में साइलेंसर लगने के कारण किसी को भी गोली चलने की आवाज़ नहीं आई। उसने उन सारे बॉडीगार्ड को मार दिया था। तब तक उसकी टीम भी वहां पर पहुंच चुकी थी। वो उनको इशारा करके धीरे धीरे उसके पीछे आने के लिए कहता है। वो सारे भी ट्रेन फाइटर थी। वो बिना किसी आवाज़ के आगे बढ़कर उस रूम नंबर 306 के आगे जाके खड़े हो जाते हैं। कुछ ही सेकंड में उस रूम को डोर ओपन होता है। उसमें से पहले दो बॉडीगार्ड बाहर आते हैं। वो जैसे ही बाहर आकर बाहर की कंडीशन समझने की कोशिश कर रहे थे, तभी उनके सिर के बीचों बीच गोली आकर लगी और वो लोग वहीं पर मर गए। ये गोली किसी और ने नहीं बल्कि शिव ने चलाई थी। शिव ने उनके चार बॉडीगार्ड जो इस वक्त कमरे में थे उनको मौत से दी थी। रूम से बाहर आ रहे रहन, शकील और जॉन्स इस बात से डर गए। वो कुछ करते उससे पहले ही शिव की टीम ने उनके ऊपर गन तान दी थी। कोई कुछ करता उससे पहले ही शिव की टीम के सामने एक स्मोक का गोला आता, उसमें से स्मोक निकलने लगा जो पूरे उस फ्लोर पर फैल गया, जिससे आगे का कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। शिव जल्दी से अपनी टीम को नीचे झुकने को कहता है। वहां पर गोलियां की आवाज आने लगती है। शिव ने उस वक्त जो नाइट विजन गॉगल पहना था उसमें से उसे इस स्मोक में भी सब दिख रहा था। उसने उस गॉगल को खुद ही मॉडिफाई किया था जिससे नाइट के साथ स्मोक में भी आगे का देखा जा सके। थोड़ी देर में उस जगह का सारा स्मोक हट गया था। शिव की टीम ने सामने देखा तो उनको सामने दो लाशें दिखी। वो लाशें राजन और जॉन्स की थी। वहां पर के के उर्फ शकील का कोई अता पता नहीं था, शायद वो भाग गया था। जब वो लोग अपने बॉस को देखने लगते तो उस जगह पर शिव कहीं भी नजर नहीं आता। वो कुछ सोचते उससे पहले ही उन लोगों ने जो अपने कान में ब्लूटूथ पहना था उसमें से आवाज आ गई, जो कि शिव की थी, जो उनसे कह रहा था, boys clear the all floor, किसी को भी भनक नहीं लगनी चाहिए वहां पर क्या हुआ है।
सारी लाशें ठिकाने लगाओ और वहां से जल्दी निकल जाओ। मैं तुम लोगों से जल्दी ही कांटेक्ट करूंगा। उद्धरण चिन्ह डॉट। इतना कहकर शिव ने ब्लूटूथ ऑफ कर दिया। अपने बॉस के ऑर्डर सुनकर शिव की सारी टीम काम पर लग गई। उन लोगों ने जल्दी ही सारी लाशों को ठिकाने लगाया और उस पूरे फ्लो का पहले जैसे किया उसको देखकर ऐसा लग ही नहीं रहा था कि थोड़ी देर पहले ही पर गोलीबारी हुई थी। अपना काम कर सारी टीम वहां से चली गई। शिव इस वक्त उस क्लब के टॉप फ्लोर पर था। उसके सामने के के खड़ा था शकील के बेस में। वो इस वक्त पूरे पसीने से भरा था। उसका ये पहली बार था कि किसी ने उसको पकड़ा था और वो किसी चीज़ में पहली बार फेल हो गया था। वो जो भी डील करने वाला था वो सारी बर्बाद हो गई थी। शिव ने वो राइफल और गन साथ में ही पैसे के बैग भी जब्त कर लिए थे। साथ में ही के के का वफादार साथी जोन्स भी मारा गया था। के के इस वक्त बेहद ही गुस्से में था। वो शिव की तरफ देखकर कहता है, कौन हो तुम? तुमने आज जो भी कुछ किया है वो ठीक नहीं किया, इसका बदला मैं तुमसे लेकर ही रहूंगा। उद्धरण चिन्ह डॉट। शिव उसकी बात सुनकर स्माइल करने लगा। उसने उससे कुछ भी नहीं कहा, वो बस उसको शांति से गुर रहा था। उसके गुरने से के को अपनी रीढ़ की हाड़ी में ठंडक महसूस हो रही थी। के के खुद को नॉर्मल करके अपने हाथ में मौजूद घड़ी में एक बटन दबा देता है। उसके ये करते हुए शिव ने भी देख लिया था, पर उसने उसको ये सब करने से रोका नहीं, क्योंकि उसको के के को अभी पकड़ना नहीं था। वो अपने कदम के के की तरफ बढ़ा रहा था। उसका ओरा इस वक्त बेहद ही खतरनाक और जानलेवा था। के के तो पहले ही उसके देखने बार से डर गया था और अब इसे उसके पास आने से उसको पसीने आने लगे थे। वो पूरी तरह से टेरेस की रेलिंग से टिककर खड़ा था। दूसरों को डराने वाला के के आज अपने सामने खड़े उससे उम्र में छोटे आदमी से डर रहा था। ये सच में अजीब बात थी। शिव के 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 पास आकर उसके गर्दन में हाथ डालता है। के के इसके लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं था। एक तो वो पहले से ही टेरेस पर भाग के आने से थक गया था, ऊपर से शिव खतरनाक और उसको डराने पर मजबूर कर रहा था। शिव ने उसके गर्दन पर हाथ डालता उसने अपनी एक उंगली स्ट्रेट की, उसमें एक सुई आ गई। उसने उस सुई को केके के गर्दन में घुसा दिया। उससे केके को किसी चींटी काटने से जितना दर्द होता है वैसा ही दर्द हुआ। वो सुई बेहद ही छोटी थी। केके को इस बारे में पता भी नहीं चला। वो शिव के खुद के इतने करीब देखकर ही डर गया था। शिव ने उस सुई को उसके गर्दन में घुसा कर अपना हाथ उसके गर्दन से निकल दिया और अपने दूसरे हाथ में मौजूद गन उसके सिर पर तान दी और केके की तरफ देखकर अपने फेस पर डेविल स्माइल लाकर उससे कहता है, केके तो डर गया, वो भी इतनी जल्दी। इसका मतलब तुमको भी मरने से डर लगता है। Not bad, not bad. उद्धरण चिन्ह डॉट। शिव का बस इतना ही कहना था कि केके उसकी तरफ हैरानी से देखता है। उसकी हैरानी बारी नज़र को देखकर शिव कहता है, क्या हुआ? तुम यही सोच रहे हो ना मुझे तुम्हारे बारे में कैसे पता चला? तुमने तो शकील का इतने अच्छे से गेटअप लिया हुआ है, है ना?
उद्धरण चिन्ह डॉट के के हाँ मैं अपना सिर हिला देता है, पर शिव उसको कुछ नहीं बताता। आसमान में हेलीकॉप्टर की आवाज़ आने लगती है, जिसे सुन के केके के चेहरे पर स्माइल आती है, पर उसे वो आसानी से छुपा लेता है। शिव भी वो स्माइल देख लेता है, पर उसे कुछ नहीं कहता, बल्कि उसको ऐसा दिखता है कि वो उसके सवाल का जवाब देने वाला है। वो उसे चार कदम की दूरी पर खड़ा हो जाता है। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स, आज का एपिसोड आप सबको कैसे लगा ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। कहानी में आगे क्या होता है जानने के लिए देखिए इस कहानी का अगला E P I S O D H T T P S colon slash slash pocket novel dot on link me T S Z O N R W three A nine M N. Episode seventy Shreya in S R villa. अब तक इस कहानी में हमने अब तक देखा कि शिव के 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 पास आकर उसके गर्दन में हाथ डालता है। के के इसके लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं था। एक तो वो पहले से ही टेरेस पर भाग के आने से थक गया था, ऊपर से शिव खतरनाक और उसको डराने पर मजबूर कर रहा था। शिव ने उसके गर्दन पर हाथ डालता उसने अपनी एक उंगली स्ट्रेट की, उसमें एक सुई आ गई। उसने उस सुई को केके के गर्दन में घुसा दिया। उससे केके को किसी चींटी काटने से जितना दर्द होता है वैसा ही दर्द हुआ। वो सुई बेहद ही छोटी थी। केके को इस बारे में पता भी नहीं चला। वो शिव के खुद के इतने करीब देखकर ही डर गया था। शिव ने उस सुई को उसके गर्दन में घुसा कर अपना हाथ उसके गर्दन से निकल दिया और अपने दूसरे हाथ में मौजूद गन उसके सिर पर तान दी और केके की तरफ देखकर अपने चेहरे पर डेविल स्माइल लाकर उससे कहता है, केके तो डर गया, वो भी इतनी जल्दी। इसका मतलब तुमको भी मरने से डर लगता है। Not bad, not bad. उद्धरण चिन्ह डॉट। शिव का बस इतना ही कहना था कि केके उसकी तरफ हैरानी से देखता है। उसकी हैरानी बारी नज़र को देखकर शिव कहता है, क्या हुआ? तुम यही सोच रहे हो ना मुझे तुम्हारे बारे में कैसे पता चला? तुमने तो शकील का इतने अच्छे से गेटअप लिया हुआ है, है ना? उद्धरण चिन्ह डॉट। के के हाँ मैं अपना सिर हिला देता है, पर शिव उसको कुछ नहीं बताता। आसमान में हेलीकॉप्टर की आवाज़ आने लगती है, जिसे सुन के केके के चेहरे पर स्माइल आती है, पर उसे वो आसानी से छुपा लेता है। शिव भी वो स्माइल देख लेता है, पर उसे कुछ नहीं कहता, बल्कि उसको ऐसा दिखता है कि वो उसके सवाल का जवाब देने वाला है। वो उसे चार कदम की दूरी पर खड़ा हो जाता है। अब आगे केके शिव की तरफ देखता है। इस वक्त उसके चेहरे पर डर का कोई निशान नहीं था। वो मुस्कराते हुए शिव की तरफ देख रहा था। हेलीकॉप्टर की आवाज़ पास से सुनाई देती है, जो कि उस क्लब के ऊपर घूम रहा था, जिससे वहां पर तेज हवाएं चल रही थी। शिव सब देख और समझ रहा था, पर वो ऐसा दिखा रहा था जैसे वो शौक है, उसके कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। हेलीकॉप्टर के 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 पास आकर उसको अंदर लेके वहां से टर्न मरता है। शिव अपने हाथ में मौजूद गन की सारी गोलियां के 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 तरफ मरता है। शिव ने के के पर शूट की हुई पांच गोलियों में से उसको दो गोलियां लगी थी, एक उसके कंधे को छूकर गई थी और दूसरी उसके पैर में लगी थी। वो हेलीकॉप्टर वहां से जाने के बाद शिव के चेहरे पर एक मिस्टीरियस स्माइल आ जाती है। वो उस क्लब के टेरेस से नीचे उतरकर अपनी बैग लेता है, जो उसने अपने रूम से नीचे फेंकी थी, उसको उठाकर वहां से गायब ही जाता है। उस क्लब में किसी को भी अभी थोड़ी देर पहले वहां पर क्या हुआ उस बारे में भनक तक नहीं लगी थी।
शिव वहाँ से सीधा अपने पर्सनल विला आ जाता है। वहाँ आकर वो अपनी स्टडी रूम में चला जाता है। स्टडी रूम में आकर अपने स्टडी रूम में लगी बड़ी पेंटिंग के आगे जाके खड़ा हो जाता है। वो उस पेंटिंग की थोड़ी देर घूरता है, फिर उस पेंटिंग के साइड में बने के ब्लैक डॉट पर क्लिक करता है, जिससे वो पेंटिंग दो भागों में डिवाइड होती है और उसके पीछे एक डोर दिखाई देता है। शिव उस डोर को की से खोलकर अंदर चला जाता है। उसके अंदर जाते ही फर्ज वो डोर और पेंटिंग पहली जैसी हो जाती है। शिव इस वक्त जगह पर खड़ा था, वहाँ पर चारों तरफ अंधेरा था, वहाँ पर कुछ भी साफ दिखाई नहीं दे रहा था। शिव दो बार क्लैप करता है, उसे उस रूम में रोशनी हो जाती है। अब उस रूम में मौजूद सभी चीज़ें आसानी से देखी जा सकती थी। उस रूम में बड़े बड़े हाईली एडवांस टेक्नोलॉजी से बने कंप्यूटर लगे थे। वो पूरी रूम कंप्यूटर से बारी पड़ी थी। कुछ कंप्यूटर पर सीसीटीवी फुटेज दिखाई दे रही थी, जिसमें केके का पहले लैब की फुटेज थी। लॉस एंजलिस के सारे रोड की लाइव सीसीटीवी फुटेज थी। उसके साथ में बेहद सारे इलीगल काम जहां पर चलते थे, पब, क्लब, बार की वहां पर लाइव सीसीटीवी फुटेज चल रही थी। वो पूरे क्लब और बार फेमस थे। वहां पर केके का कनेक्शन पाया गया था, इसलिए शिव उन सब पर नजर रख रहा था। शिव उस रूम में आके एक कंप्यूटर के आगे जाके बैठ जाता है। उस पर बैठकर वो उसमें कुछ करने लगता है। इस समय उसकी उंगलियां उस कंप्यूटर के कीबोर्ड पर तेजी से चल रही थी। करीब आधे घंटे के बाद उसकी उंगलियां रुकती है और उसके फेस पर एक बड़ी मुस्कुराहट आती है, जिसका ये मतलब था वो जो भी काम कर रहा था वो पूरा हो गया था। केके को उस हेलीकॉप्टर में बैठकर किसी सेफ जगह पर ले जाया गया। उसकी कंडीशन इस वक्त बेहद खराब थी। उसके कंधे पर गोली लगने के कारण वहां से बेहद खून बह रहा था, साथ में उसे राइट पैर में भी गोली लगी थी। वहां से भी बेहद सारा खून बह गया था। उसका जल्दी ही फर्स्ट एड किया गया था, पर ज्यादा खून बहने के कारण वो बेहोश हो गया था। उसको एक घने जंगल के बीचों बीच बने उनके सेफ हाउस पर ले जाया गया। वहां पर डॉक्टर उसका इलाज कर रहे थे। इंडिया, एसआर विला, सियाजी और आदित्य नर्स की बात सुनकर दौड़कर थ्री एंड फ्लोर पर चले गए। आदित्य रूम में जाके जल्दी से अपने डैड की कंडीशन नॉर्मल करने लगता है। सियाजी बेहद गोरा गई थी अपने पति की ऐसी कंडीशन देख के वो उनके पास जाके उनका एक हाथ पकड़ लेती है। उनके अंकों से आंसू बह रहे थे। आदित्य अपने डैड को चेक करके उनको एक इंजेक्शन दे देता है, जिससे उनकी कंडीशन में सुधार आता है और वो फर्ज गहरी नींद में चले जाते हैं। सिया जी उसकी तरफ देखती है तो वो उनसे कहता है, मॉम डैड जल्दी ही होश में आने वाले हैं, ये उनकी होश में आने के संकेत है, आप बिल्कुल भी चिंता मत करो। वो उनके पास जाके उनके आंखों के आंसू साफ करता है, उनसे कहता है, मॉम चलो डैड को आराम करने दो, मैंने उनको जो इंजेक्शन दिया उसके असर से वो गहरी नींद में सो गए हैं, शायद उनको कल सुबह तक होश आ जाएगा। आप चलो मेरे साथ बाहर, मुझे आपको कुछ बताना है। आदित्य और सियाजी उस रूम से बाहर चले जाते हैं। आदित्य उनको उनके स्टडी रूम में लेके जाता है। आदित्य उनके वहां पर एक चेयर पर बिठाकर खुद उनके सामने बैठकर उनका हाथ पकड़कर कहता है, मॉम अभी मैं जो भी कुछ आपसे कह रहा हूँ वो आप ध्यान से सुनना, ये बहुत जरूरी है।
पैनिक मत करना, आपका ये जानना बेहद ज़रूरी है। आदित्य की बात सुनकर सिया जी के चेहरे पर परेशानी के भाव आते हैं। वो आदित्य की तरफ देखती है और उसे अपनी बात आगे कंटिन्यू करने को कहती है। आदित्य अपनी मॉम की तरफ देखकर अपने सीरियस फेस के साथ कहता है, मॉम एक्चुअली ये बात आपकी असिस्टेंट प्रिया से कनेक्टेड है। मॉम मुझे पता है वो आपकी भरोसेमंद एम्प्लॉय है, आप उसको बेटी जैसी मानती है, पर मॉम उसके इंटेंशन आपके लिए और हमारी कंपनी के लिए सही नहीं है। वो किसी गलत इंटेंशन के साथ आपके साथ काम कर रही है और आज अभी वो जो भी पेपर आपसे साइन करने वाली थी उसमें उसने ये पेपर भी डाले थे जिसमें आप अपने नाम के शेयर उसके नाम पर कर रही हो। अगर सही टाइम पर मैं आपको रोकता नहीं तो वो अपने काम में सफल हो गई होती। मॉम मैंने उसके बारे में पता लगाने के लिए कहा था, जैसे ही मुझे उस पर शक हुआ था। मैं कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहता था। ऊपर से वो आपके साथ ज़्यादा रहती थी और मैं अब आपको या किसी को भी खोना नहीं चाहता। उसकी कुछ मिस्टीरियस आइडेंटिटी है जो अब तक हमको पता नहीं लग पाई है। आखिर उसका मकसद क्या है? सिया जी तो बस प्रिया के बारे में ये सब सुनकर और साथ में ही आदित्य ने उनको दिखाए हुए शेयर ट्रांसफ़र के पेपर देखकर ही शोक में चली गई थी। उन पेपर में साफ साफ प्रिया का नाम दिख रहा था, जिसके नाम पर वो शेयर ट्रांसफ़र होने वाले थे। उन्हें समझ ही नहीं आ रहा था वो कब किस पर भरोसा करे। जिस लड़की को उन्हें अपनी बेटी की तरह ट्रीट किया वही उनके पीठ पीछे खंजीर गोप रही थी। अगर आज आदित्य उनको सही टाइम पर नहीं रोकता तो क्या होता, ये सोचकर ही वो घबरा जाती है। आदित्य अपनी मॉम को जब ऐसे घबराता देखता है तो वो उनको गले लगाकर धीर देता है। मॉम डोंट पैनिक, अब भी कुछ बिगड़ा नहीं है, हमको उसके बारे में पता लग चुका है, बस अब हमको उसके ऊपर नज़र रखनी है। और आप अभी कुछ दिनों के लिए उसको किसी दूसरे काम में बिजी कर दो, विला पर मत आने देना, तब तक मैं उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन निकलता हूँ। और आप ज़्यादा टेंशन मत लो, मैं सब संभाल लूँगा, बस इस बारे में आपको बताना ज़रूरी था, आपको इसलिए बताया। आप ऐसा परेशान होगी तो कैसा चलेगा? डैड को भी कभी भी होश आ सकता है, आपको उनको भी संभलना है और हमारी गुड़िया भी आने वाली है, उसको भी आपको ही सब समझना है। आप समझ रही है ना मैं क्या कह रहा हूँ? सिया जी आदित्य की बात सुनकर हाँ मैं अपना सिर हिलाती है। वो उसके सिर पर हाथ रखकर कहती है, मुझे पता है मेरा बेटा सब संभाल लेगा, मैं ठीक हूँ, अब मैं कोई टेंशन नहीं लूँगी। और मैं रोहित को कॉल करके प्रिया को दूसरे प्रोजेक्ट पे काम करने के लिए अपॉइंट करने के लिए कहती हूँ। आदित्य अपना सिर हाँ में हिलाता है तो सिया जी अपना फ़ोन निकल कर रोहित यानी कि उनको सेक्रेटरी को कॉल करके प्रिया को दूसरे प्रोजेक्ट पर शिफ्ट कर देती है। आदित्य भी अपने आदमियों को प्रिया के पीछे लगा देता है, उस पर छुपकर नज़र रखने के लिए।
उसी के साथ वो मेहरा इंडस्ट्री में भी अपने जासूस छोड़ देता है। कंपनी के अंदर कौन अगर गद्दारी कर रहा है तो उसे आसानी से पकड़ा जाए।
श्रेया की कार एसआर विला के आगे आकर रुकती है। वो जल्दी मैं कार से बाहर निकलकर विला के बाहर जाके डोर बेल बजाती है। एक सर्वेंट आकर गेट खोलता है। श्रेया उसको साइड करके जल्दी से विला के अंदर एंटर करती है। अंदर आकर वो जब वहाँ का नज़ारा देखती है तो वो अपनी जगह पर ही जम जाती है। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स, आज का एपिसोड आप सबको कैसे लगा ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। कहानी में आगे क्या होता है जानने के लिए देखिए इस कहानी का अगला एपिसोड।
Episode 71 untitled chapter. अब तक इस कहानी में हमने अब तक देखा कि डैड को भी कभी भी होश आ सकता है, आपको उनको भी संभलना है और हमारी गुड़िया भी आने वाली है, उसको भी आपको ही सब समझना है। आप समझ रही है ना मैं क्या कह रहा हूँ? सिया जी आदित्य की बात सुनकर हाँ मैं अपना सिर हिलाती है। वो उसके सिर पर हाथ रखकर कहती है, मुझे पता है मेरा बेटा सब संभल लेगा, मैं ठीक हूँ, अब मैं कोई टेंशन नहीं लूँगी। और मैं रोहित को कॉल करके प्रिया को दूसरे प्रोजेक्ट पे काम करने के लिए अपॉइंट करने के लिए कहती हूँ। आदित्य अपना सिर हाँ में हिलाता है। तो सियाजी अपना फ़ोन निकल कर रोहित यानी कि उनको सेक्रेटरी को कॉल करके प्रिया को दूसरे प्रोजेक्ट पर शिफ्ट कर देती है। आदित्य भी अपने आदमियों को प्रिया के पीछे लगा देता है, उस पर छुपकर नजर रखने के लिए। उसी के साथ वो मेहरा इंडस्ट्री में भी अपने जासूस छोड़ देता है। कंपनी के अंदर कौन अगर गद्दारी कर रहा है तो उसे आसानी से पकड़ा जाए। श्रेया की कार एसआर विला के आगे आकर रुकती है। वो जल्दी में कार से बाहर निकलकर विला के बाहर जाके डोरबेल बजाती है। एक सर्वेंट आकर गेट खोलता है। श्रेया उसको साइड करके जल्दी से विला के अंदर एंटर करती है। अंदर आकर वो जब वहाँ का नज़ारा देखती है तो वो अपनी जगह पर ही जम जाती है। अब आगे श्रेया की कार एसआर विला के आगे आकर रुकती है। वो जल्दी से कार से बाहर निकलकर विला के गेट के बाहर आकर खड़ी होती है। वो डोर बेल बजाती है। कुछ ही समय में एक मेड आकर डोर ओपन करती है। वो मेड श्रेया को देखकर उसको पहचान लेती है। विला के अंदर श्रेया की बेहद सारी फोटो लगी थी, जिस वजह से वो श्रेया को आसानी से पहचान गई कि ये उसकी मिस है। श्रेया उस मैप पर ज़्यादा ध्यान न देते हुए डोर ओपन होते ही जल्दी से अंदर चली जाती है। वो अंदर जाकर देखती है तो उसको हॉल में आदित्य अपनी मॉम से उनके हाथ में मौजूद पेपर छीनते हुए नजर आता है, जिससे उसके चेहरे के एक्सप्रेशन बदल जाते हैं। उसके चेहरे पर गुस्सा दिखने लगता है। उसको लगता है आदित्य उसकी मॉम को परेशान कर रहा है। इस वक्त आदित्य और सियाजी की नज़र श्रेया पर नहीं पड़ती। श्रेया जल्दी से आगे जाके आदित्य का हाथ पकड़कर उसको सियाजी से अलग करती है। वो इसको एक धक्का देती है, जिससे आदित्य हॉल में लगे सोफे पे मून के बाल गिर जाता है। सोफे पे गिरने के कारण उसको ज़्यादा चोट नहीं लगती। ये सब इतना जल्दी हुआ कि किसी को भी कुछ समझने का मौका ही नहीं मिला। श्रेया आदित्य को अपने मॉम से दूर करके उनके गले लग जाती है। आदित्य किसी को उसको यूं धक्का देकर गिराने से बेहद गुस्सा आता है। वो सोफे से खड़े होकर पीछे मुड़कर देखता है, तभी उसको कोई लड़की अपनी मॉम के गले लगी हुई दिखती है। श्रेया की पीठ आदित्य की तरफ थी, इसलिए वो उसको पहचान नहीं पता।
सिया जी श्रेया के खुद के गले लगते ही पहचान गई थी कि उनकी बेटी आ गई है। उनके चेहरे पर मुस्कान आ जाती है। वो भी उसको को कस के हक करती है। वो उससे कुछ कहती उससे पहले ही आदित्य की आवाज़ उनके कानों में आती है, ये यू हुआ यू. तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे धक्का देने की, और तुम हमारे घर में क्या कर रही हो? उद्धरण चिन्ह डॉट। वो आगे कुछ कहता उससे पहले ही श्रेया जो अपने मॉम को गले लगाई थी, वो उसकी तरफ़ पलटकर उसको गुस्से से देखने लगती है। आदित्य जब श्रेया का चेहरा देखता है तो उसका गुस्सा पल भर में गायब हो जाता है, उसके चेहरे पर मुस्कान आ जाती है। श्रेया आदित्य की तरफ़ देखकर अपनी गुस्से बारी आवाज़ के साथ कहती है, तुम मेरे घर में खड़े होकर मुझे ही कह रही हो कि मैं कौन हूँ और तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरे मॉम को परेशान करने की, तुम उनके हाथ से पेपर क्यों छीन रहे थे? उद्धरण चिन्ह डॉट। आदित्य श्रेया की गुस्से बारी आवाज़ से होश में आ जाता है। वो अपनी प्यारी गुड़िया के गुस्से से फूले हुए गाल देखकर मुस्करा देता है। उसे श्रेया इस वक्त गुस्से से फूले हुए लाल गालों के साथ बेहद प्यारी लग रही थी। श्रेया जब अपने सामने खड़े इंसान को अपनी बातों का जवाब न देता देख उसको खुद पर हंस देख और भी गुस्सा हो जाती है। गुस्से के कारण उसके गाल और लाल हो जाते हैं, साथ में नाक भी। वो इस वक्त बेहद क्यूट लग रही थी। वो आदित्य की तरफ़ देखकर कहती है, यू मिस्टर तुम पागल हो क्या? मैंने ऐसा कौन सा जोक मारा जो तुम पागलों की तरह हंस रहे हो? मैंने तुमसे कुछ पूछा है, उसका जवाब दो। और ये अपने दांत दिखाना बंद कर दो, यहाँ पर क्लोजअप की एड नहीं चल रही है। आदित्य जो इतनी देर से स्माइल कर रहा था वो श्रेया की बात सुनकर हंसना बंद कर देता है। श्रेया की तरफ़ देखकर अपने मासूम एक्सप्रेशन के साथ कहता है, तुमने कोई जोक नहीं माता, मैं तो इसलिए स्माइल कर रहा हूँ। तुम गुस्से में अपने फुलके हुए लाल गाल और नाक के साथ बेहद क्यूट लग रही हो, इसलिए मेरे चेहरे पर तुमको देखकर अपने आप स्माइल आ गई। मैं कोई पागल नहीं हूँ। श्रेया तो आदित्य के कहने पर कि वो गुस्से से अपने फूले हुए लाल गाल और लाल नाक के साथ क्यूट लग रही है, वो अपने गालों पर हाथ रख देती है। वो आदित्य की तरफ़ देखकर उससे कुछ कहने ही वाली थी कि तभी आदित्य की आवाज़ उसके कान में पड़ती है। को उससे कह रहा था, वैसे मैंने तुमसे अपना इंट्रोडक्शन ही नहीं करवाया। आदित्य अपना हाथ आगे बढ़ाकर उससे कहता है, myself Aditya Roy, CEO of Roy industry. Shreya उसका आगे बढ़ाया हुआ हाथ देखकर उसको इग्नोर करके उससे कहती है, तुम कोई भी वो मुझे उससे क्या, तुम मेरे घर में क्या कर रहे हो, निकलो ये से, मेरे माँ को परेशान कर रहे हो। आदित्य श्रेयावन के इग्नोर करने के बाद अपना बढ़ाया हुआ हाथ पीछे कर देता है, पर अपनी जगह से हटता नहीं। वो इस कुछ कहने ही वाला होता है कि श्रेया आगे बढ़कर उसका हाथ पकड़ उसको डोर की तरफ़ ले जाने लगती है। श्रेया की मॉम जो कब से उन दोनों की बहस देख रही थी, वो जब श्रेया को आदित्य को घर से बाहर निकलता देख वो आगे बढ़कर श्रेया के आगे जाके खड़ी हो जाती है। श्रेया अचानक अपनी मॉम के अपने आगे खड़े होकर उसको रोकने से उनकी तरफ़ देखने लगती है।
सिया जी श्रेया को अपनी तरफ कंफ्यूजन से देखती देखकर वो उसके हाथ से आदित्य का हाथ छुड़ाकर उसका और आदित्य दोनों का हाथ पकड़कर उन लोगों को सोफे पे जाके बिठाती है। श्रेया उनकी इस हरकत पर उनकी तरफ देखकर कहती है, मॉम अपने इसको क्यों पर बिठाया, इसको घर से बाहर निकालो। सिया जी श्रेया की तरफ देखकर कहती है, श्रेया ऐसे बात करते हैं क्या, बड़ों से वो वापस से बड़े हैं। उद्धरण चिन्ह डॉट। श्रेया आगे कुछ कहने ही वाली थी कि श्रेया जी उसको हाथ दिखाकर रोक देती है। वो श्रेया के पास जाके बैठ जाती है। आदित्य ठीक उन दोनों के सामने बैठकर अपनी मॉम और बहन को देख रहा था। उसको पता था उसकी मॉम उसकी प्यारी बहन को उसके बारे में बताने वाली थी, तो वो शांति से बैठकर अपनी मॉम और बहन को देखने लगता है। वो बाहर से दिखने में ही शांत लग रहा था, पर वो अंदर से बेचैन था। उसको ये डर लग रहा था कि अगर उसकी प्यारी बहन ने उसको अपना भाई मानने से मना कर दिया तो, पर वो अपना ये ख्याल जातक कर खुद को तसल्ली देता है कि ऐसा कुछ नहीं होगा, उसकी बहन उसको जरूर अपनाएगी, फिर उसकी भी सबकी तरह एक प्यारी सी फैमिली होगी जिसमें वो सब प्यार से रहेंगे। सिया जी अपने एक हाथ से प्यार से श्रेया के सिर को सहलाती है और दूसरे हाथ में श्रेया का हाथ पकड़ती है और उसकी तरफ देखकर उससे कहती है, श्रेया अभी जो मॉम आपको बताने जा रही है वो ध्यान से सुनना, फिर कोई डिसीजन लेना। वो इतना कहकर चुप होकर श्रेया की तरफ देखने लगती है, क्योंकि अपनी मॉम की तरफ ही अपने मन डेरो सवाल लिए देख रही थी। श्रेया अब तक ये बात तो समझ चुकी थी कि उसकी मॉम उससे कुछ इम्पोर्टेंट बात करने वाली थी, जो कि सामने बैठे इंसान से जुड़ी थी और शायद उस आदमी से भी जिसे उसने अपने आंखों के सामने उस दृश्य में देखा था। सिया जी जब श्रेया को अपने ही ख्यालों में गुम देखती है तो वो उसको हिलाती और कहती है, कहाँ खो गई बेटा आप, क्या हुआ? उद्धरण चिन्ह डॉट। श्रेया अपनी मॉम के ऐसे उसको हिलाने से अपने सोच से बाहर आकर अपनी मॉम की तरफ देखकर कहती है, कुछ नहीं मॉम, आप कुछ कह रही थी, कहो ना, मैं सुन रही हूँ। उद्धरण चिन्ह डॉट। सिया जी श्रेया के हाथ को अपने हाथ में मजबूती से पकड़कर एक बार आदित्य की तरफ देखती है, जो कि यूनी की तरफ देख रहा था। वो जब अपनी मॉम को अपनी तरफ देखता पाता है तो वो समझ जाता है कि उसकी मॉम नर्वस हो रही है, तो वो अपनी आंखों के इशारे से सब ठीक है, आप चिंता मत करो, सब ठीक हो जाएगा, ऐसा इशारा करता है, जिससे सिया जी को थोड़ा हौसला मिलता है। श्रेया भी ये सब देख चुकी थी, उसको भी कुछ कुछ समझ आ रहा था, पर उसको पक्का कुछ पता नहीं था। वो जब घर में एंटर की थी तब उसने आदित्य का चेहरा अच्छे से देखा नहीं था, पर अभी जब वो उसके सामने था तो वो उसका चेहरा साफ देख सकती थी, जो कि उसको काफी हद तक अपनी मॉम से मिलता जुलता नजर आता है और उसको आदित्य से अपने पन का एहसास भी हो रहा था। वो ये सब सोच ही रही थी, उसके कान में अपनी मॉम की आवाज आती है, जो कि उससे कह रही थी, श्रेया मेरी बच्ची, मेरी बात ध्यान से सुनना, ये जो तुम्हारे सामने बैठा है ना, सियाजी आदित्य की तरफ इशारा करते हुए उससे कहती है, ये कोई मुझे परेशान नहीं कर रहा था, वो तुम्हें ही काम कर रही थी ऑफिस का, जिसे वो करने से मना कर रहा था और मुझे आराम करने के लिए कह रहा था, इसलिए ही वो मेरे हाथ से वो डॉक्यूमेंट छीन रहा था और उसी टाइम पर तुम आ गई और तुमको लगा ये मुझसे बदतमीजी कर रहा है, मुझे परेशान कर रहा है, पर ऐसी कोई बात नहीं।
इतना कहकर वो एक गहरी सांस लेके श्रेया की तरफ देखकर कहती है, मुझे तुमको और एक इम्पोर्टेंट बात बतानी जिसका तुमको जानना बेहद जरूरी है। मैंने तुमको इस बारे में कभी कुछ नहीं बताया। तुम बचपन में मुझसे पूछती थी ना मेरे डैड कहाँ है, वो मुझसे मिलने क्यों नहीं आते, और बाकी के लड़कियों को अपनी भाई के साथ देखकर कहती थी ना कि माँ मुझे भी भाई चाहिए, मेरा भाई कहाँ है। पर मैं तुमको डांट कर चुप करा देती थी, और जैसे जैसे तुम बड़ी हो गई तुम सब समझ गई और तुमने मुझसे सवाल करने बंद कर दे दिए। अपनी मॉम की बातें सुनकर श्रेया की आंखों नाम ही गई थी, जिसको उसने बड़ी आसानी से छुपा लिया था, पर यह बात आदित्य की नज़रों से नहीं बच पाई। वो कब से अपनी माँ और बहन की तरफ देखकर उनकी बातें सुन रहा था और जब अपनी मॉम को और बहन को इमोशनल होते देखा तो उसकी आंखें भी नम हो गई थी। उसने अपनी छोटी बहन को अपने आंखों के आंसू भी बड़ी आसानी से छुपाते हुए देख लिया था। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स। आज का एपिसोड आप सबको कैसे लगा ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आप सबको आज का एपिसोड अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब ना भूलना। कहानी में आगे क्या होता है जानने के लिए देखिए इस कहानी का अगला episode. Friends, thank you for watching.